अगामी 24 जन्यूर ये दिल्हीना लाल किल्ना पर थनारा द्वजवंदन अने रिपब्लीक डेनी परेडम दवाद नी डिपीय स्कूल नी धोरण अग्यारनी विद्यार्थी नी प्राची माटे यादकार बनी रहवानी छे करण के प्राची आपरेड पीम बॉक्स माँ बैसी नी निहार शे देश भर माँ थी सिलेक्ट करवा माँ आविला पचास बाड़ोको माँ प्राची नो समाविश्था हो चे प्राची ने आ मोको मरता तैना परिवार माँ पन खुशी छे गतवर्षे CBSी द्वारा लिवायल धोरण 10 नी बॉड नी परिक्षामा 500 माँ थी प्राची चारसो नववानू मार्क्स मिरवया चे तो प्राची आ बॉड एक्जाम मा टॉपर रही हती गवर्मेंट ओफ इंडिया एजुकेशन डिपार्टमेंट ओफ स्कूल एजुकेशन एन लिटरसी तरफ थी प्राची ने दिलही नू आमंत्रण मर्युचे तो आगामी 25 से 27 तारिक सुधी तेमना माटे तमाम व्यवस्ता पन कराये चे प्राची ये आंगे जानावी चे के 26 जैनुआरी नी आ परेड माँ जवा माटे ती पना आतूर चे दिल्ली मां जे 26 जैनुआरी नी जे परेड यो जावानी चे अने तेमा पीएम बॉक्स मां बेसी अने ते आखे आखी जे परेड निहार से एक लेटर पन एजुकेशन मिनिस्ट्री माती प्राची न मले उचे प्राची अपनी साथे चे प्राची पासे थी जानी शू क्या कहेंगे जिस प्रकार से जो एजुकेशन मिनिस्ट्री में से लेटर आया है और PM बॉक्स में बेटके आपको मोका मिलेगा जो 26 जनवरी की परेड़ देखने का क्या है? हमें Ministry of Education ने बुलाया है, इन्वाइट किया है, वो PM बॉक्स जो रहता है उसमें बेटके जो 26 जनवरी की परेड़ है वो देखेंगे हम. हमें 25 जनवरी को वहाँ जाना है, होटल अशो का होटल में और फिर 26 जनवरी की परेड़ अटेंट करेंगे, बाद में मिनिस्टर्स के साथ इंटराक्शन होगा और फिर यह है. अच्छा, आप जैसे 50 बच्चे हैं, उनको ऐसा मौका मिलता है, इंडिया में से वो चूने जाते हैं, केसे सिलेक्शन होता है? सिलेक्शन ये, जो CBSE की अपनी बोर्ड की परिक्षा रहती है, तो उसमें क्लास टेंट बोर्ड में जो भी सारे टॉपर रहते हैं, उनको सिलेक्ट किया है. आपका सिलेक्शन केसे हुआ था? मैं को, मुझे 500 टोटल मार्क्ष रहते हैं, तो मुझे 499 मार्क्ष आये थे, तो मैं All India टॉपर थी, तो फिर इसले मेरा सिलेक्शन हुआ. ये इसका 10th बोर्ड की बेसिस पे हुआ है, इसको 10th में इसने CBSC टॉपर्स में इसका नाम था, तो वहां से फिर Ministry of Education से हमें ऐसा लेटर आया, कि जो 50 meritorious student हैं, उनको PM बॉक्स में बैटके ये Republic Day देखने का मौका मिला है. और कैसा महसूस कर रहे हैं? एक्शली हम लोग ज़्याद अच्छा तो इसलिए महसूस कर रहे हैं कि इस टाइम जो हमारे भारत के परधान मंतरी शीरी नरेंदर मोदी जी हैं, हम सब लोग उनको बहुत अपना आइडियल मानते हैं और उनको इसको उनने देखने का मौका मिलेगा, ये हमारे लिए बढ